यह कहानी है एक छोटे से गाव की जो एक अद्रिश्य खत्रे के साथ बसा हुआ था। गाव वाले तथ्य के बावजूद उस गाव के पास एक पुराना हवेली था जिस पर अजीब आत्मा की कहानियां सुनी जाती थी। कितने भी कोशिश कर लो रात को वहां किसी भी कीर्तिमान के बिना कोई नहीं जाता था। एक रात एक उत्साही साहसी युवक्त नितिन नामत गाव के भय मुक्ति के नाम पर प्रसिद्ध गाव के साथ ही लालू के साथ इस हवेली की जाँच करने का निर्णय लिया। रात के समय वे हवेली की ओर बढ़ते हैं। हवेली अद्वितीय रूप से सुनसान थी। तमाम बीढ़े लिटकरियां थी और खौफनाक माहौल में अजीब आवाजें सुनाई देने लगी। लालू के हृदय की धड़कन बढ़ गई। लेकिन नितिन निर्भीक होकर हवेली की अंदर और आगे बढ़ने का निर्णय दिया। जैसे ही वे एक कमरे में पहुँचे वे अद्रिश्य शक्ती के सामने खड़े हो गई। एक भयंकर भूत वहाँ था जिसने उन्हें अपनी भयान अकांकों से देखा। भूत ने उन्हें कहा तुम यहां क्यों आए तुम्हें यहां से तुरंद जाना चाहिए। नितिन और लालू भागने का प्रयास करते हैं लेकिन वे दर्वाजा और खिड़की के साथ किसी अद्रिश्य शक्ती के बांगने का शिकार हो जाते हैं। दर्वाजा बड़े दहाडी के साथ बंध हो जाता है। नितिन और लालु उस भूत की पूर्ता से बचने की कोशिश करते हैं लेकिन वे बच नहीं सकते कहानी यहीं समाप्त होती है लेकिन वे दोस्त और गाव बालों को यहीं सिखाते हैं कि जुन ही आप किसी अद्रिश्य जगह का सामना करते हैं तो आपको वहां की अजीब शक्तियों के साथ सामर्थ्य और धैर्य की आवश्यक्ता होती है